मार्केट में दस हजार के नीचे इतने सारे फोन है तो भाई कभी-कभी कंफ्यूजन होता है कि ये फोन बेस्ट है या फिर ये फोन बेस्ट है। तो ऐसे में भाई डिसीजन लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि कौन सा फोन लेना सही रहेगा। तो भाई वही मुश्किल काम मैं आपके लिए थोड़ा सा आसान करके लेकर आया हूं। मतलब पांच फोन मैं आपको बताऊंगा जो कि इस प्राइस पे काफी सही है, जिनमें आपको amoled display मिलता है और कैमरा भी इनका प्राइस के हिसाब से काफी सही है, जिनमें आप मीडियम सेटिंग में अच्छी गेमिंग कर सकते हो और भाई रैम ज्यादा चाहिए तो छह जीबी रैम भी मिल जाएगा। तो इसी बात पे कर दो सब्सक्राइब।
सबर कराए सर।
तो शुरू करते हैं सबसे पहले फोन के साथ। तो ये फोन है मोटो जी थर्टी टू, जिसको हम मोटो जी थर्टी वन का भाई भी कह सकते हैं। अब ये फोन किसके लिए बेस्ट है? जिसको एक बैलेंस परफॉर्मेंस के साथ स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस चाहिए, मतलब फालतू का कचरा फोन में ना भरा, उसके लिए काफी सही फोन है। 6.55 इंचेस का एक F H D plus L C D display, 90 hertz का Refresh Rate दिया है और यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 680 processor मिलता है, जिसमें आप अच्छे से डेली टास्क कर सकते हो। मतलब आपका इंस्टाग्राम फेसबुक यूज करना हो वहां पर कोई दिक्कत नहीं आती और मीडियम सेटिंग में थोड़ी बहुत गेमिंग भी हो जाती है। एंड्रॉइड 12 मिलता है और जैसे कि मैंने शुरुआत में कहा भाई स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिलता है, तो हाँ वो चीज यहां पर है।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
वैसे लेटेस्ट न्यूज नहीं है, पुरानी न्यूज है, क्योंकि मोटो के फोन में ये चीज मिलती ही मिलती है। इस फोन के बैक साइड में तीन कैमरास मिलते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है। मेन कैमरा से 1080p 30 FPS में वीडियो शूट कर सकते हो और आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है अपने मुखड़े की मस्त सेल्फी वगैरह लेने के लिए। और ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस प्राइस के हिसाब से ठीक है। 5000 mAh की बैटरी, 30 वॉट का चार्जर मिलता है, सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है। और यहाँ पर प्राइस की बात करें तो इसका बेस वेरिएंट आपको 10,000 का मिल जाता है। दूसरे फोन की बात करते हैं जो कि थोड़ा सा गेमर्स को टारगेट करता हो और जिसमें डिस्प्ले भी काफी बढ़िया हो और वहां पर आपको कैमरा परफॉर्मेंस भी ठीक देखने को मिले, तो यहां पर पोको M4 Pro काफी सही ऑप्शन बन जाता है। लेकिन याद रखना ये 4G variant की बात हो रही है, 5G variant की नहीं, वरना बाद में ये मत बोलना कि भाई ये 12,000 के ऊपर मिलता है, वो 5G variant है। अब इस फोन में 6.43 इंचेस का full HD plus AMOLED display मिलता है, 10,000 के नीचे एक amoled display वाला फोन और 90 हर्ट्ज का Refresh Rate है। और यहां पर आपको मीडियाटेक का हीलियो G96 processor मिलता है जो कि गेमिंग को टारगेट करता है, तो मीडियम सेटिंग में भाई गेमर्स काफी अच्छी गेमिंग कर सकते हो आप।
ये हुई ना बात।
और एक और चीज काफी सही लगी, यूएफएस 2.2 की स्टोरेज मिलती है, तो भाई इससे ना परफॉर्मेंस थोड़ी बूस्ट हो जाएगी, गेम वगैरह काफी तेजी से लोड हो जाएंगे। और लास्ट में एंड्रॉइड 11 मिलता है, एंड्रॉइड 12 का अपडेट भी मिल जाएगा। अब आते हैं इसके कैमरा के ऊपर। देखो बैक साइड में तीन कैमरास मिलते हैं, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है। मेन कैमरा से 1080p 30 FPS में शूट कर सकते हो, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस ठीक है और 5000 mAh की बैटरी, 33 वॉट का चार्जर मिलता है, सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है। और लास्ट में प्राइस की बात करें तो इसका six GB plus sixty four GB variant वैसे तो 11,000 का मिलता है, लेकिन कार्ड ऑफर थोड़ा सा जुगाड़ लगा लेना, 10,000 का मिल जाएगा। तीसरा फोन भाई सैमसंग फैंस के लिए तो है, लेकिन साथ में उन लोगों के लिए भी है जिनको 10,000 के नीचे एक बेस्ट कैमरा फोन चाहिए, मतलब उनका कैमरा से ज्यादा काम रहता है, तो उनके लिए काफी सही ऑप्शन हो सकता है, जो कि है सैमसंग F13। तो शुरू करते हैं इसके थोबड़े से। 6.6 इंचेस का एक full HD plus LCD display मिलता है। अब यहाँ पर डिस्प्ले में कमी ये है कि आपको 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज इनमें से कुछ नहीं मिलता। स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज का Refresh Rate है और साथ में परफॉर्मेंस में भी थोड़ा सा लोचा है। एक्सिनॉस का 850 processor मिलता है, जो कि भाई मतलब कैसा परफॉर्मेंस देगा भाई ये। और यहाँ पर आपको eMMC 5.1 स्टोरेज मिलती है, मतलब ये दोनों चीजें मिलकर पूरा खेल ही बिगाड़ देती है।
का बवासीर बना दिए हो?
तो इसके परफॉर्मेंस से बिल्कुल उम्मीद मत रखना। आप जो नॉर्मल टास्क करते हो व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह चलना, वो बड़ी आसानी से हो जाएंगे, लेकिन ज़्यादा इससे एक्सपेक्ट मत करना। और यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है बैक साइड में, फ्रंट साइड में नहीं। और बैक साइड के कैमरा से 1080p 30 FPS में वीडियो शूट कर सकते हो अगर जरूरत पड़ती है तो। और 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, जिससे मुझे नहीं लगता कि इतनी अच्छी फोटोज आएंगी, लेकिन बैक साइड का कैमरा काफी सही है और आपको एंड्रॉइड 12 मिल जाता है। अब इस फोन में सैमसंग ने 6000 mAh की बैटरी दी है, जो कि सैमसंग की तारीफ करनी पड़ेगी भाई, बैकअप तो काफी सही देगी। लेकिन सैमसंग दूसरी तरफ ये क्या कर दिया, 15 वॉट का चार्जर, भाई इससे चार्ज करते करते तो जमाना गुजर जाएगा। और लास्ट में सिक्योरिटी के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। प्राइस की बात करें तो इसका बेस वेरिएंट वैसे तो 11,000 का मिलता है, लेकिन थोड़ा सा जुगाड़ लगाएंगे कार्ड का तो हो जाएगा 10,000 के नीचे इसका अभी बंदोबस्त। चौथा फोन ना भाई थोड़ा ऑलराउंडर टाइप का फोन है, लेकिन उस ब्रांड की तरफ से जिसके ऊपर इस टाइम पे तो ज्यादातर लोग ट्रस्ट नहीं करते। तो हाँ, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ इन्फिनिक्स की, इन्फिनिक्स नोट 12, जो कि काफी सही प्राइस पे सही स्पेक के साथ आया हुआ फोन है, जिसमें आपको 6.7 इंच का amoled display मिलता है। अब डिस्प्ले में दो कमियां, एक तो नॉच डिस्प्ले मिलता है और दूसरी आपको यहाँ पर 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज कुछ नहीं मिलता, लेकिन डिस्प्ले की क्वालिटी काफी सही है। और यहाँ पर आपको मीडियाटेक का हीलियो G88 processor मिलता है। ये भी थोड़ा सा गेमिंग की तरफ झुकाव है इसका, लेकिन इसमें आप मीडियम सेटिंग में ही गेमिंग कर सकते हो। अब इसके परफॉर्मेंस में भी एक कमी eMMC 5.1 स्टोरेज मिलती है। यहाँ पर इन्फिनिक्स वालों UFS 2.1 की तो होनी चाहिए थी, तो हाँ यहाँ पर परफॉर्मेंस में थोड़ा आपको कमी नजर आएगी। अब वैसे तो ये फोन भी एंड्रॉइड 11 के साथ आता है, लेकिन आपको एंड्रॉइड 12 का अपडेट मिल जाएगा, वहां पर परेशानी की बात नहीं है। इस फोन के बैक साइड में दो कैमरास मिलते हैं, 50 megapixel plus 2 megapixel. Back camera से 1080p 30 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, 5000 mAh की बैटरी, 33 वॉट का चार्जर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है। और इस फोन की प्राइस की बात करें तो ये 10,000 का मिल जाता है। आ गया भाई, आ गया मोटो G32 का भाई, आ गया मोटो G31। ये फोन भी इस प्राइस पे काफी सही है, थोड़ा महंगा था जब लॉन्च हुआ था तब, लेकिन अभी 10,000 के नीचे मिलता है। 6.4 इंचेस का amoled display मिलता है। अब यहां पर भी दिक्कत यह है कि 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज कुछ भी नहीं है, 60 हर्ट्ज का ही Refresh Rate मिलता है। और बात करें इसके परफॉर्मेंस की तो मीडियाटेक का हीलियो G85 processor है, जहां पर आप मीडियम सेटिंग में थोड़ी बहुत गेमिंग कर सकते हो, डेली यूज में कोई दिक्कत नहीं आती। एंड्रॉइड 11 मिलता है और स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मोटो के फोन में मिलता ही मिलता है। बैक साइड में तीन कैमरास है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है जिससे आप 1080p 30 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हो और 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जिससे आप सेल्फी ले सकते हो खुद की या फिर आप चाहो जिसके साथ। 5000 mAh की बैटरी, 20 वाट का चार्जर, बैकअप सही है लेकिन चार्जर थोड़ा और फास्ट हो सकता था। और ये फोन भी आपको 10,000 का मिल जाता है। तो भाई ये थे वो पांच बेस्ट फोन जो 10,000 के नीचे इस टाइम पे बहुत ही सही है। और इनमें से जो भी आपको पसंद आ रहा है, जो भी आपके पसंद के ब्रांड का है, उसको आप परचेज कर सकते हो। और अगर पसंद के ब्रांड का <laughs> नहीं है तो वीडियो को डिसलाइक मत करना। मतलब यही बेस्ट फ़ोन थे जो कि मैंने आपको बताया दस हज़ार के नीचे। बाकी और भी आपको कोई लगता है तो आप देख सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।